हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम पहुंच चुके हैं Dwarkadhish Temple, जो कि बिहार के छपरा जिला के नैनी गांव में है और ये नैनी नैनी टेम्पल के नाम से भी काफ़ी फेमस है। तो मंदिर में अंदर जाने से पहले अपने जूते चप्पल यहीं नीचे खोल देते हैं पास के दुकान में, और यहाँ से प्रसाद लेकर अंदर जाएंगे पूजा करने के लिए। मंदिर दूर से देखने में काफ़ी आकर्षक लगता है और यह लोगों को अपनी तरफ खींचता है। तो चलिए दोस्तों, मंदिर के अंदर चलते हैं। काफ़ी सुंदर लग रहा है बाहर से देखकर मंदिर का ये दृश्य।
भले टूट लेते गिराते नहीं, लेकिन
इस मंदिर में बहुत सारे पिलर्स हैं जिसके ऊपर बहुत ही अच्छी कारीगरी की गई है। गांव में स्थित इस मंदिर को गुजरात के द्वारका धाम के आधार पर बनाया गया है। तो यहाँ पे पंडित जी पूजा कर रहे हैं अंदर में, और आप अपने माथों पे चंदन टीका लगवा सकते हो पंडित जी से। मंदिर में जो पत्थर यूज़ किया गया है वह गुजरात के सुरेंद्र नगर से मंगाए गए हैं। ग्यारह मई दो हज़ार पाँच से निर्माण कार्य शुरू हुआ था मंदिर का, और मंदिर बनने में चौदह साल लग गए हैं लगभग। इसमें करीब पच्चीस से तीस कारीगर लगातार काम किए हैं।
तो मंदिर के ऊपरी हिस्से में चलते हैं, जहां बैठने की काफ़ी अच्छी जगह है। बगल में ही एक आम का पेड़ है जो नीचे बैठने वाले लोगों को छाया देती है। वीकेंड में यहाँ पे लोग आके तीन चार घंटे अपना टाइम स्पेंड करते हैं। काफ़ी शांति मिलती है यहाँ पे आके। वहीं इस मंदिर की ऊंचाई लगभग चालीस फीट है, जिससे यह मंदिर काफ़ी ऊंचा नज़र आता है और इसे गांव के बीचों बीच बनाया गया है। तो मंदिर के अंदर जाने के लिए चारों तरफ से गेट है। यही मंदिर की खासियत है और यह मंदिर जंगल के बीचों बीच बसा हुआ है। यहाँ पे न्यू ईयर के दिन, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन या किसी फेस्टिवल के दिन जब मेला लगता है तो काफ़ी भीड़ होती है। नैनी गांव में स्थित इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि और लोगों का ऐसा कहना है कि इस मंदिर को बनाने में सीमेंट, बालू, ईंट, गिट्टी और कील का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसे सिर्फ केमिकल और पत्थर के सहारे बनाया गया है। यहाँ पे काफ़ी खिलौने की दुकानें हैं और डेली यूजेज की भी बहुत सारी दुकानें हैं जो काफ़ी सस्ते दामों पे मिल जाती है। तो खाने के लिए आपको यहाँ पे नूडल्स, गुपचुप और चाट मिल जाएगा जो काफ़ी सस्ते दामों पे अवेलेबल है। बीस या तीस रुपए में आ जाती है एक प्लेट।
हमको मत बोल मेरे भाई।
तो दोस्तों अब घर चलते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नई वीडियो में आपको नई जगह का दर्शन कराएं। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।